Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं nykaa naturals haldi and chandan की फेस वॉश, जो कि इसे मैंने रिसेंटली परचेज़ किया है एंड अभी मैं इसे ट्राई भी कर रही हूँ। तो ये मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आया। वैसे तो nykaa की सारे फेस वॉश ही मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाइड्रेटिंग फेस वॉश है, जो कि ड्राई स्किन के लिए परफेक्ट फेस वॉश है। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। एंड ये हल्दी एंड चंदन से बना हुआ फेस वॉश है दोस्तों। इसे मैंने लिया है nykaa से, इनका प्राइस लिया है ninety four rupees. Okay, and ये जो फेस वॉश है इन्हें आप डेली बेसिस के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को रेडिएंट करती हैं, रेडियंस लुक देती हैं। स्किन से टैनिंग को रिमूव करने में हल्दी जो है वो बहुत ही ज़्यादा काम करती हैं एंड स्किन से डार्क स्पॉट एंड पिगमेंटेशन को भी रिमूव करने के लिए जो है वो हल्दी बहुत ही ज़्यादा काम करती हैं। एंड चंदन जो होती हैं वो आपकी स्किन से पिंपल को हटाने में हेल्प करती हैं। अगर कोई रेडनेस हो गई है तो उन्हें हटाने में ये हेल्प करती हैं। डार्क सर्कल को रिमूव करने में चंदन जो है वो बहुत ही ज़्यादा काम आती हैं। ब्लैक हेड्स को दूर करने में चंदन बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है एंड हाइपर पिगमेंटेशन को रिमूव करने के लिए भी चंदन का बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहा है स्किन के लिए। एंड ये काफ़ी टाइम से लोग जो है वो होम रेमेडी ट्राई करते आए हैं, लेकिन अभी उतना ज़्यादा किसी के पास टाइम नहीं होता है कि आप रेमेडीज़ जो है वो घर पे ट्राई करें। तो इसीलिए इस तरीके का जो फेस वॉश मार्केट में अभी है, जो कि थोड़ा सा जेंटली फेस वॉश है, जो कि आपकी स्किन के लिए बिल्कुल कोई भी प्रॉब्लम ना क्रिएट करके आपकी स्किन को एकदम से क्लियर एंड क्रिस्टल लुक दे, इस तरीके का फेस वॉश आप अगर यूज़ करते हैं तो आपको वैसा वाला ही रिजल्ट मिलेगा जैसा कि आप होम रेमेडी में चाहते हैं। एंड uh, दोस्तों, इनका प्राइस तो मैंने आपको बता ही दिया। एंड इनका जो एम एल क्वांटिटी है वो है हंड्रेड एम एल क्वांटिटी मैंने इनका लिया है। इनका पैकेजिंग आप देख सकते हैं, हल्दी चंदन यहाँ पे लिखा हुआ है, हल्दी का पिक्चर दिया गया है। फेस वॉश का कलर जो है वो भी हल्का सा हल्दी का ही आ, कलर में है। एंड ये एकदम जेल कंसिस्टेंसी का फेस वॉश है, एकदम रनी कंसिस्टेंसी का फेस वॉश है, बहुत ही ज़्यादा वाटरी टाइप इनका जो है फॉर्मूला है। एंड बहुत ही इजीली ये अप्लाई हो जाती हैं स्किन पे। एंड then आप इन्हें उसके बाद मसाज करके आप क्लीन पानी से इसे आप साफ कर लीजिए। ओके, एंड ये जो फेस वॉश है दोस्तों, ये आपकी स्किन को बहुत ही हद तक एक ग्लोइंग एंड बहुत ही हद तक एक स्पॉटलेस हेल्दी स्किन देने में हेल्प करती हैं। क्योंकि ये फेस वॉश जो है ये है ही इस काम के लिए कि स्किन से सारे ही डार्क स्पॉट एंड पिगमेंटेशन को ये दूर करने में हेल्प करती हैं। इनका जो स्मेल है ये मुझे ना थोड़ा सा हिमालय की जो dark spot clearing face wash मैंने आपके साथ शेयर किया था ना टर्मरिक वाला, हल्दी वाला, वही मुझे उनका स्मेल एकदम एग्जैक्टली लगा इनका। लेकिन मैं बोलूँगी कि हिमालय की वो जो मैंने आपके साथ शेयर किया था उनसे भी कुछ ज़्यादा अच्छा मुझे ये फेस वॉश लगा है। नायका की haldi and chandan face wash. इनमें से चंदन एंड हल्दी की खुशबू भरपूर मात्रा में आ रही है एंड बहुत ही अच्छी तरीके से इसने मेरी स्किन को जो है साफ़ किया है। अभी तो मैंने मेकअप किया है, लेकिन आप देख सकते हैं मेरी स्किन पे पिंपल या तो फिर अभी आपको कुछ नज़र आ रहा है। थोड़ी दिन पहले ही मैं जब रिव्यू कर रही थी तो कितना ज़्यादा पिंपल मेरी स्किन पे हो गया था एंड मैं खुद ही आप लोगों को बोल रही थी कि मेरी स्किन पे बड़ा बड़ा सा पिंपल्स जो है वो आने लगे हैं। तो आ, मैं अभी ना इस तरीके का प्रोडक्ट यूज़ करने लगी हूँ तो मेरी स्किन आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल क्लियर एंड क्रिस्टल लग रही है। जितना भी मेकअप करूँ मैं कितना ही कर लूँगी, कितना ही मैं अपनी स्किन को जो है वो मैं हाइड कर लूँगी, है ना। तो मेरी जो आगे की जो वीडियो है आप वहाँ पे भी जाके देख सकते हैं कि मेरे स्किन पे तभी भी मेकअप किया हुआ था लेकिन पिंपल था, लेकिन अभी भी मैं मेकअप की हूँ लेकिन कहाँ है पिंपल आप देख सकते हैं। तो इस तरीके का प्रोडक्ट यूज़ करने से मेरी स्किन की जो प्रॉब्लम्स है वो धीरे धीरे करके ना दूर हो रही हैं एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद भी आ रही हैं। क्योंकि दोस्तों skin care के फर्स्ट जो स्टेप होते हैं वो है क्लींजर एंड क्लींजर अगर आपके अच्छे नहीं होंगे तो वो फिर आ, बेकार हो जाती हैं skin care. क्योंकि स्किन पे आपको एक ऐसा क्लींजर यूज़ करना है जो आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई आउट ना करे, आपकी स्किन को हाइड्रेशन रख के ही आपकी स्किन को साफ करे, क्लीन करे एंड आपकी स्किन को एक हेल्दी ग्लोइंग, एक ब्राइट शाइन लुक आपको दे। तो ऐसा ही क्लींजर आपको हमेशा ट्राई करना होता है एंड ऑयली स्किन के लिए, ड्राई स्किन के लिए हमेशा अलग अलग क्लींजर जो है वो आती हैं। एंड नायका की ये जो क्लींजर है, ये जो फेस वॉश है वो आ, मैं आ, यही देख रही हूँ कि ये ऑल स्किन टाइप प्रोडक्ट है, ये ऑयली स्किन भी ट्राई कर सकते हैं। एंड मेरी नोज़ एरिया पे भी जितने सारे भी ब्लैक हेड्स थे वो भी धीरे धीरे कम हो रहे हैं। तो I love this face wash, मैं इन्हें बार बार परचेस करना चाहूँगी एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है मुझे ये ट्राई करके। तो चलिए दोस्तों मैं इन्हें आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। तो चलिए दोस्तों, सो, दोस्तों मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ नायका के haldi chandan face wash जो कि ये आपकी स्किन को रेडिएंट लुक देने में हेल्प करती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा जेल टेक्सचर वाला फेस वॉश है। आप देख सकते हैं एकदम से ही मतलब पानी की तरह इनका टेक्सचर है। एंड अभी मैं इससे ही अपने चेहरे को जो है वो मैं वॉश करूँगी। एंड आप देख सकते हैं कि कितनी ईजीली ये मेरी स्किन पे जो है वो अप्लाई हो रही हैं। एंड इनका जो बबल्स हैं वो उतना ज़्यादा नहीं है। आ, मतलब धीरे धीरे रब करते करते मसाज करते करते ही आपको इनका बबल्स जो है वो नज़र आएगा। एंड then बहुत ही ज़्यादा क्रीमी फेस वॉश है। एंड वॉश करने के बाद मेरी स्किन जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटेड रहती हैं इनसे। एंड स्किन जो है वो ग्लो भी करती हैं। एंड बिल्कुल भी तुरंत ही मॉइस्चराइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। एंड ऐसा ही फेस वॉश मैं हमेशा ढूंढती हूँ जो मेरी स्किन को हाइड्रेट रख के ही वॉश करे, क्लीन करे। एंड बहुत ही अच्छा फेस वॉश है। एंड पिंपल्स के मार्क्स को दूर करने के लिए हल्दी चंदन बहुत ही अच्छा काम करती हैं। एंड टैन भी रिमूव कर।
दोस्तों आपने देखा कि ये प्रोडक्ट कैसी है, तो ये प्रोडक्ट है बहुत ही बढ़िया। मैंने इससे पहले भी आपके साथ एलोवेरा फेस वॉश जो है वो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं नायका के, अब वो भी जाके चेक कर सकते हैं। हनी फेस वॉश भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था मुझे। सो, सारे ही फेस वॉश बहुत अच्छे हैं। एंड अगर आपकी स्किन पे डार्क स्पॉट है, पिगमेंटेशन है, अगर आपको पिंपल्स acne की प्रॉब्लम है, अगर आपको डार्क सर्कल की प्रॉब्लम है, तो आप हल्दी चंदन वाला डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। ड्राई स्किन हो, ऑयली स्किन हो, कोई भी स्किन हो, आप इन्हें बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। एंड ये बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल फेस वॉश है। मैं प्रोडक्ट अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी, आप वहाँ से जाके परचेस कर सकते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो फिर एक लाइक ज़रूर से करके जाइएगा। And please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय। खुश रहिए, हैप्पी रहिए एंड ये फेस वॉश ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी अनदर फेस वॉश की वीडियो जाके ज़रूर देखिए दोस्तों। So bye bye.